अस्सलाम वालेकुम, welcome back to the new reaction video। और अभी जिस वीडियो के ऊपर हम लोग रिएक्ट करने वाले हैं, गौरव ठाकुर भैया की वीडियो है और उस वीडियो का टाइटल है
Seema Haider full untold story love trap by Pakistan spy.
Okay, खैर पाकिस्तानी स्पाई। अभी गौरव भैया की वीडियो है तो हो सकता है कुछ नया इसके अंदर हम लोगों को सुनने के लिए मिले। बाकी इस वीडियो से रिलेटेड या इस चीज़ से रिलेटेड हम लोग काफ़ी सारी वीडियोस देख चुके हैं जो कि हमारी नज़र में ये एक फ़ेक है, सारी की सारी एक कहानी है, बेसिकली एक फ़नी स्टोरी है। तो अभी खैर देखते हैं गौरव भैया इस बारे में क्या कहते हैं। तो अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे, शेयर कर दे। और अगर आप भी कोई वीडियो सजेस्ट करना चाहते हैं तो सजेस्ट कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव ठाकुर और रिसेंटली एक इंडिया पाकिस्तान की लव स्टोरी बहुत ही ज्यादा वायरल हो रही है, both for good and bad reasons, क्योंकि इस स्टोरी में एक पाकिस्तानी लेडी है Seema Haider, जो कि सिर्फ प्यार के लिए इलीगली इंडिया I है और इस पर कुछ
पाकिस्तानी लेडी,
लेकिन I don't think so कि ये पाकिस्तानी है।
लोग सीमा को दोनों कंट्रीज के बीच का एक पीस लिंक के तौर पर देख रहे हैं और ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर उसके इलीगल इमिग्रेशन को इग्नोर कर रहे हैं। और वहीं पर ऑन the contrary कुछ लोगों को ये आईएसआई द्वारा रचा हुआ एक सोची समझी साजिश, एक हनी ट्रैप का केस लग रहा है, जैसे अभी रिसेंटली डीआरडीओ के सीनियर साइंटिस्ट के साथ हुआ था। सो सवाल यहां पर यह आता है कि आखिर कौन है ये Seema Haider और ये इंडिया में घुसी कैसे, किन किन लोगों ने उसे अंदर इन्फिल्ट्रेट करने में मदद किया, क्या वो सच्ची में एक आईएसआई एजेंट है या फिर ये बस सिर्फ एक कॉन्स्पिरेसी थियरी है।
हाँ
इन सभी सवालों के जवाब आज आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं, तो stay tuned till the end.
मजाक है। okay
तो गाइस, इस पूरे केस की कहानी शुरू होती है 4 जुलाई 2023 से। यूपी के एंटी टेररिस्ट स्क्वाड ने Seema Haider को उसके 4 बच्चों के साथ यूपी के गौतम बुद्ध नगर एरिया से अरेस्ट कर लिया, जिसने इंडिया के बॉर्डर्स को इलीगली क्रॉस करके एंटर किया था, ऐसा आरोप लगा था। उसके बॉर्डर क्रॉस करने की वजह क्या थी? उसे अपने पबजी गेम पे मिले इंडियन बॉयफ्रेंड सचिन मीना से शादी करनी थी। अब fast forward to today's day, बात इतनी बिगड़ चुकी है कि सीमा को वापस भेजने के लिए पाकिस्तानी टेररिस्ट ग्रुप्स मुंबई पर अटैक करने की धमकियां तक दे रहे हैं। हालांकि कुछ न्यूज सोर्सेस खुद Seema Haider को ही आईएसआई एजेंट बता रहे हैं और उनके अनुसार अगर सीमा आईएसआई एजेंट नहीं है तो उसके फोन से आईएसआई में यूज होने वाले सीक्रेट कोड्स आखिर कैसे मिले।
<laughs> यार,
और ऊपर से सीमा का इंडिया में एंट्री करने वाला रूट भी काफी फिशी है। वो सबसे पहले कराची से शारजा यानी कि यूएई गई और वहां से उसने काठमांडू यानी कि नेपाल के लिए एक फ्लाइट ली। नेपाल पहुंचते ही उसने नेपाल इंडिया के पोरस बॉर्डर से इजीली इंडिया में इलीगली एंट्री लिया और ऐसे ही इलीगली इंडिया में एंटर करते हुए वो मिली सचिन मीना से, यूपी का रहने वाला एक ग्रोसरी स्टोर का वर्कर जिसे वो प्यार करती थी और शादी करके जल्द से जल्द सेटल होना चाहती थी। अब पबजी गेम पर यह पहली बार मिले थे, जिस पर 2019 से सीमा और सचिन साथ में बैटल्स खेलते आ रहे हैं।
अच्छा
इसी गेम से उनकी दोस्ती शुरू हुई थी जो कि आगे जाकर प्यार में तब्दील हो गई और वो भी इतना गहरा कि सीमा लिटरली अपने पहले पति गुलाम हैदर को छोड़कर इंडिया I, जिससे अगेन उसने पास्ट में भागकर शादी की।
हम्म।
खैर, सचिन से उसकी ये पहली मुलाकात बिल्कुल नहीं थी।
अच्छा।
मार्च 2023 में सचिन और सीमा काठमांडू में पहली बार मिले थे, जहां पर पशुपतिनाथ टेम्पल में उन्होंने शादी कर ली।
<laughs> सॉरी यार, मुझे हंसी आ गई।
इसके बाद साथ साथ सेटल होने का सपना देखकर सचिन खुद सीमा के साथ सेटल होने के लिए पाकिस्तान जाने वाला था, मगर क्योंकि उसके हाथ पर ओम का एक टैटू बना हुआ था, सीमा का कहना था कि पाकिस्तान में पकड़े जाने पर उसे प्रोसिक्यूट किया जाएगा रिलीजियसली।
ओ।
और फाइनली फिर सचिन ने सीमा को यह सजेस्ट किया कि वो पाकिस्तान जाकर अपने 4 बच्चों को भी साथ लेकर इंडिया क्यों नहीं आ जाती। और वेल, सीमा ने बिल्कुल वैसा ही किया और मई 2023 को वो अपने 4 बच्चों के साथ इलीगली इंडिया के अंदर घुस गई और फिर ग्रेटर नोएडा के पास एक गांव में सचिन और अपने 4 बच्चों के साथ रहने लग गई।
ओ,
अब जब इंडिया आ गई, शादी भी हो गई, तो अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा?
चार बच्चे भी।
ऑब्वियसली वो अपने शादी को लीगलाइज करेगी, राइट? सो बस दोनों फिर 4 जुलाई को एक लॉयर के पास पहुंचे और यहीं से शुरू हुआ सीमा पर शक का सिलसिला।
अच्छा।
उस लॉयर ने जब ये देखा कि सीमा की नेशनैलिटी पाकिस्तानी है, वो ऑलरेडी थोड़ा सा क्यूरियस हो गया था सीमा और सचिन के रिश्ते को लेकर। पर फिर वो एडवोकेट पूरी तरीके से अलर्ट तब हुआ जब उसको सीमा के डॉक्यूमेंट्स में कुछ प्रॉब्लम्स नोटिस हुए।
अच्छा।
बेसिकली उसके पास ना तो इंडिया आने का वीजा था और ना ही इंडियन सिटीजनशिप के लिए कोई भी रजिस्ट्रेशन। फाइनली उस एडवोकेट ने तुरंत पुलिस अथॉरिटीज को ही इन्फॉर्म कर दिया और बस कुछ ही वक्त में यूपी पुलिस ने सीमा और सचिन को अरेस्ट कर लिया।
हम्म।
अब इस पूरे मुद्दे को इंडिया में जितनी हाइप नहीं मिली है, उससे कहीं ज्यादा हाइप पाकिस्तान में मिली है।
ओके।
और यहां पर इसके साथ अनफॉर्चुनेटली
नो।
यार यकीन मानो पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म की कोई भी हाइप नहीं थी।
<laughs> किस। हाँ,
अभी भी पाकिस्तान के अंदर जो वीडियोस चल भी रही हैं ना, वो सारी की सारी इंडियन न्यूज़ की है।
वो इंडिया की है।
इंडियन न्यूज़, सारा टोटली इंडियन न्यूज़ भरा पड़ा है। हमारे मीडिया के अंदर कहीं पे भी बात ही नहीं की गई इसकी। अच्छा, किसी भी मेन स्ट्रीम जो चैनल होते हैं ना, मेन स्ट्रीम चैनल जो टेलीविज़न के चैनल होते हैं, वहाँ पर तो कोई नहीं है इनसे।
हाँ, वहां पर है ही नहीं ये तो। टिकटॉक पे मैंने मैंने जो देखा ना, मैंने टिकटॉक पे देखा वायरल।
हाँ। अच्छा, टिकटॉक के ऊपर भी छोटे छोटे क्लिप्स हैं, वो भी इंडियन न्यूज़ चैनल के, और वो भी कहाँ से चल रहे हैं?
हाँ।
वो भी जो जो इंडियन दुबई के अंदर रह रहे हैं या बाहर के कंट्रीज़ में रह रहे हैं, वो लोग इन वीडियोस को अपलोड कर रहे हैं।
हम्म।
मतलब पाकिस्तानियों को वो फ़र्क ही नहीं पड़ता, क्योंकि हमें हमें पहले दिन ही देख के पता चल गया था, पहली पहली वीडियो देख के पता चल गया था कि ये सारा फेक है और ड्रामा है।
हाँ। हाँ।
सबसे ज्यादा हैरेसमेंट अगर कोई फेस कर रहा है इसको लेकर तो वो है पाकिस्तान में रहने वाले हिंदूज। सो बात यहां पर कुछ ऐसी है ना, सीमा जिस ट्राइब से बिलोंग करती है, जखरानी ट्राइब, उसके कुछ आर्म्ड मिलिटेंट्स की एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई।
हैं?
उस वीडियो में वो इंडिया को साफ साफ ये धमकी दे रहे हैं कि अगर वो सीमा को वापस पाकिस्तान नहीं लौटाते हैं तो वो पाकिस्तान में रहने वाले सारे हिंदूज को मार देंगे।
अच्छा।
इनफैक्ट मियां मिट्ठू नाम के कंट्रोवर्शियल पाकिस्तानी एक्सट्रीमिस्ट लीडर ने तो न्यूज मीडिया में तक ओपनली कह दिया कि हिंदूज will suffer. और पाकिस्तान में हिंदूज के प्रति ऐसे बढ़ते हेट्रेड को देखकर सिंध प्रोविंस, जहां पर सबसे ज्यादा हिंदू पॉपुलेशन है पाकिस्तान में, उनके इंस्पेक्टर जनरल ने डिस्ट्रिक्ट वाइड हिंदूज और टेम्पल्स को सिक्योरिटी देने के लिए 400 पुलिसमैन को डिप्लॉय कर दिया है। पर फिर भी बात सिर्फ यहीं तक ही सीमित नहीं रही। पाकिस्तानी एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स ने कुछ धमकियां मुंबई पुलिस को सीधा दे दिया है। मुंबई पुलिस के ट्रैफिक कंट्रोल रूम को किसी अनआइडेंटिफाइड उर्दू स्पीकिंग कॉलर का कॉल आया, जिसने पुलिस को यह वार्न किया कि अगर Seema Haider को वापस पाकिस्तान नहीं भेजा गया तो वो 26/11 जैसा टेरर अटैक वापस से दोहराएंगे।
ठीक है यार, चलो ऐसे आप
बट देखो, जहां पर कुछ पाकिस्तानी Seema Haider को फिर पाकिस्तान भेजने की मांग कर रहे हैं, वहीं दूसरे तरफ उसके दोस्तों का कुछ और ही कहना है।
खुद ही वो सारा सिनेरियो क्रिएट करके और खुद ही।
Seema Haider के एक्स बॉयफ्रेंड ने एक यूट्यूब वीडियो में आकर यह कहा
वो गई है सर जी वर्ल्ड कप देखने।
कि सीमा इंडिया बस क्रिकेट के वर्ल्ड कप मैचेस देखने गई है और उसने सचिन मीना को भी सिर्फ इसीलिए चुना है क्योंकि वो सचिन तेंदुलकर की बहुत बड़ी फैन है।
<laughs> हाँ ये।
Now that's kind of weird, but इसके ऑपोजिट उसकी बचपन की दोस्त ने रिवील किया है कि ऐसे सीमा के कई सारे बॉयफ्रेंड्स रह चुके हैं और वो एक कंप्लीट फ्रॉड है।
बहुत बड़ी सैको थी वो, 100 हरामी हो एक हरामी है।
कुछ इसी बात को Seema Haider के डॉक्टर ने भी वैलिडेट करते हुए कहा
अच्छा
एंजाइटी ऐसे, डिप्रेशन है,
अच्छा, ये जिसकी वीडियोस आप दिखा रहे हो ना गौरव भैया, पहली बात तो मैं आपको बता दूं, ये बंदा बेसिकली कहानी जनरेट करता है। ये बंदा खुद कहानी बनाता है। उस किसी भी कोई भी पाकिस्तान के अंदर भी कोई ऐसा इशू होता है ना, तो उसके ऊपर ये कहानी एक बनाता है, उसके दोस्त बनाता है, उसके वालिदैन बनाता है, उसके और भी मतलब बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड बनाता है।
हाँ।
तो ये चीज़ें, ये इस तरह के इंटरव्यूज़ मतलब खुद बनाता है, एक कहानी लिखते हैं ये लोग स्क्रिप्टेड काम करते हैं।
स्क्रिप्टेड।
तो यार इनको सीरियस ले रहे हो इस बात को।
नींद ना आना, इंसोम्निया, ये चीज़ें इसको थी।
पेशेंट रही है, ऑनलाइन पेशेंट।
पेशेंट ऑनलाइन पेशेंट रही है ये मेरी।
कि Seema over the time anxiety, depression जैसे मेंटल प्रॉब्लम से भी गुजर चुकी है, क्योंकि Seema Haider पहले कई सारे लिव इन रिलेशनशिप्स में रह चुकी है and on top of this वो इन रिलेशनशिप्स के चलते फिलहाल किसी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज से भी जूझ रही है। Now whatever may be the case, Indian intelligence agencies इनमें से किसी भी एलिगेशन से पूरी तरीके से कन्विंस नहीं है। उन्हें यह डाउट है कि सीमा प्रॉबेबली एक पाकिस्तानी स्पाई है, क्योंकि जब यूपी एटीएस ने सीमा की पूछताछ की तो उनके सामने कई सारी शॉकिंग चीजें आई, जिससे कि उनका शक और भी ज्यादा गहरा होते चला गया। उत्तर प्रदेश डीजीपी ऑफिस से रिलीज हुए प्रेस नोट में यह साफ साफ बताया है कि जब सीमा को अरेस्ट किया गया था तब उसके पास से कुछ वीडियो कैसेट्स, 4 मोबाइल फोन्स, 3 से 4 सिम कार्ड्स, अपने आधार कार्ड जैसा ही एक पाकिस्तानी आईडी, 5 पाकिस्तानी पासपोर्ट्स, जिसमें से एक पर तो नाम और एड्रेस तक लिखा नहीं मिला, ऐसी कई सारी फिशी चीजें बरामद हुई।
ओ
माना जा रहा है कि वो एक पासपोर्ट शायद इसीलिए खाली होगा ताकि इंडिया पर कोई अटैक करने के बाद उसको नाम चेंज करके भागने में आसानी हो। अब यही सेम घपला फिर उसके पाकिस्तानी आइडेंटिटी कार्ड में भी दिखा। आमतौर पर पाकिस्तान में बच्चे के जन्म से ही उसे एक आईडी मिल जाता है। बट यहां पर आप देख सकते हो कि सीमा का आईडी पिछले साल ही इशू किया गया है और इसीलिए इंडियन एजेंसीज को ऐसा लग रहा है कि उसकी आइडेंटिटी हाल ही में क्रिएट की गई है। ऐसा आमतौर पर इंटेलिजेंस एजेंसीज करती है अगर फॉर इंस्टेंस किसी एजेंट को दूसरे कंट्री में मिशन पर भेजना हो, और इसीलिए भेजने से पहले उसकी 10 से 15 साल पुरानी लगे ऐसी एक जेन्युइन लगने वाली फेक आइडेंटिटी बनाई जाती है और उसको उस आइडेंटिटी के डॉक्यूमेंट्स दिए जाते हैं। इसके
अच्छा, पाकिस्तान के अंदर जब भी कोई बच्चा पैदा होता है ना तो <clears throat> identity number मिलता है, आइडेंटिटी कार्ड नहीं मिलता। आपका एक कार्ड बन जाता है जो कि 16 के बाद बनता है। 16 से 18 तक अगर आप 2 साल के लिए वो कार्ड यूज़ करना चाहें तो आपको एक कार्ड बन जाता है जो कि हमारे आइडेंटिटी कार्ड की तरह का होता है। लेकिन उसको भी हम लोग आइडेंटिटी कार्ड उस तरीके का प्रॉपर नहीं कंसीडर कर रहे होते। और बच्चों को सिर्फ आइडेंटिटी नंबर मिलता है, कोई भी आइडेंटिटी कार्ड नहीं होता बच्चों का।
बाद फ्रेंड्स, हमारे एटीएस को उसकी बातें भी सस्पिशियस लगी, स्पेशली जब सीमा ने पुलिस को उसके नए मोबाइल का बिल बताया। उस बिल पर 8 मई की तारीख थी और उसी दिन उसका पासपोर्ट भी इश्यू हुआ था। यानी कि सीमा ने 10 मई को जब पाकिस्तान छोड़ा तो उसके बस 2 दिन पहले ही उसे पासपोर्ट मिला था, जिस दिन साइमल्टेनियसली वो एक मोबाइल शॉप में भी थी। पुलिस को यह डाउट आ रहा है कि इतने ज्यादा कोइंसिडेंसेस कैसे हो सकते हैं। अब फ्रेंड्स एनीवे, इन सब चीजों को अगर एक मिनट के लिए इग्नोर भी करें तो फर्दर इन्वेस्टिगेशंस में यह तक पता चला है कि सीमा पबजी पर सचिन जैसे ही और भी लड़कों से बात कर रही थी जो स्पेसिफिकली दिल्ली एनसीआर रीजन में रहते थे, एग्जैक्टली वहीं पर जहां पर सचिन रह रहा है और जहां से इंडिया की इंपॉर्टेंट बिल्डिंग है जैसे कि पार्लियामेंट हाउस, पीएमओ वगैरह सब कुछ नजदीक है। इसके अलावा सीमा ने इंडिया एंटर करने से पहले कुछ इंडियन मिलिट्री ऑफिसर्स को सोशल मीडिया पर फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी थी, जिससे अथॉरिटीज को यह शक है कि वो उन्हें हनी ट्रैप करने की प्लानिंग में थी।
अच्छा
अदर देन this, वैसे तो सीमा एलिजेडली सिर्फ 5th grade तक ही पढ़ाई की है, बट जब पूछताछ के दौरान
यार, यकीन मानो अगर ट्रैप करने के लिए कोई लड़की इस्तेमाल भी करनी होती तो ऐसी लड़की, यार इंसान के बच्चे बनो। पाकिस्तान में बहुत खूबसूरत खूबसूरत लड़कियां हैं यार, ये कहाँ से चंगड़ उठा के ले आए हो आप लोग।
उससे कुछ इंग्लिश लाइंस को पढ़ने के लिए कहा गया तो वो काफी फ्लुएंटली एक प्रॉपर एक्सेंट के साथ पढ़ रही थी। इंग्लिश तो छोड़ो, उसके पाकिस्तानी लैंडलॉर्ड का कहना है कि उसे हिंदी भी नहीं आती थी, पर अब यहां पर वो कितनी ही अच्छी हिंदी बोल लेती है, वो भी प्योरली इंडियन एक्सेंट में, जैसे आप लोग ने सुना है। और इसीलिए इन सभी कड़ियों को जोड़कर
अच्छा, लोगों ने भी ना खुद से कोई बहुत कहानियां बनाई।
हाँ,
सिक्योरिटी एजेंसीज को सीमा के आईएसआई एजेंट होने का पूरा शक है।
जिसको जो जो समझ आ रहा है वो अपने तरीके से इसको कहानी बना।
एक और एक इंटरेस्टिंग बात यहां पर यह है कि सीमा के मामा पाकिस्तानी आर्मी में टॉप पोजीशन पर है और रिसेंटली उसके भाई ने भी पाकिस्तानी आर्मी को ज्वाइन किया है और इसीलिए पुलिस को लग रहा है कि
अच्छा
हर कोई ना इसको अपने अपने अलग अलग एंगल से देख रहा है, लेकिन है ये fake story.
ये पूरी फैमिली आईएसआई की वेल प्लान्ड स्ट्रेटेजी है। And Finally friends, ATS को सीमा के चैट्स में भी दो कोड वर्ड्स मिले हैं, एक है फुफी और दूसरा है फ्रूट। अब इन दो वर्ड्स का इस्तेमाल पाकिस्तानी आईएसआई यूजुअली अपने सीक्रेट चैट्स में करती है। इनमें से फुफी का मतलब होता है इंफॉर्मेशन देने वाला एजेंट
अच्छा।
ओ <laughs> यार,
और फ्रूट का मतलब होता है पैसा। अब सच क्या है और झूठ क्या है ये तो समय ही बताएगा, फर्दर इन्वेस्टिगेशन में ही पता चलेगा।
What the hell?
But यहां पर कुछ सवाल उठते हैं, जैसे कि क्या सीमा और सचिन का इस तरह रहना लीगल है, यानी कि क्या इन दोनों की मैरिज वैलिड है? तो देखो, सबसे पहली बात तो यह है कि सचिन और सीमा ने नेपाल के एक हिंदू मंदिर में शादी की है, जो कि इंडियन लॉज के हिसाब से वैलिड नहीं है। इसके मेजरली दो रीजंस है। पहला, शादी इंडिया में नहीं हुई है और दूसरा, वो ऑलरेडी मैरिड है और इस वजह से उनकी शादी वैलिड कैसे हो सकती है।
अच्छा।
In fact even UP police ने भी एफआईआर में सीमा के हस्बैंड का नाम गुलाम हैदर लिखा है, ना कि सचिन मीना। और इस वजह से अब एक दूसरा बड़ा सवाल खड़ा हो जाता है कि सीमा के जो 4 बच्चे हैं अब उनका क्या होगा।
ओ।
इसका जवाब हम 28 मार्च 2023 को कर्नाटका हाईकोर्ट द्वारा दिए एक जजमेंट से ले सकते हैं।
ओहो, ये तो बड़ा मसला हो गया।
उस Ayesha Malik versus Union of India वाले केस में आयशा मलिक एक इंडियन थी जिसने एक पाकिस्तानी से शादी किया था और उससे उसको एक बच्चा भी था। पर 2014 में यूएई में रहते समय आयशा और उसके पति ने डाइवोर्स लिया। उनके बच्चे की कंप्लीट कस्टडी आयशा को मिली अलॉन्ग विद अ प्रॉब्लम। दरअसल क्योंकि उस बच्चे के पिताजी पाकिस्तानी थे, ऑटोमेटिकली उस बच्चे के पास भी पाकिस्तानी सिटीजनशिप आ गई और इससे अल्टीमेटली आयशा और उसके बच्चे को इंडिया में लौट आने में प्रॉब्लम्स होने लग गई। और फाइनली फिर आयशा ने यूएई में स्थित इंडियन कॉन्सुलेट से मदद मांगी और ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर इंडियन कॉन्सुलेट ने उस बच्चे को टेम्पररी इंडियन पासपोर्ट दे दिया, जिसके बाद वो अपने बच्चे को लेकर इंडिया आई और कर्नाटका में रहने लगी। अब इस सबके बाद इस प्रॉब्लम को पूरी तरह से सॉल्व करने के लिए आयशा इस केस को कर्नाटका हाईकोर्ट के पास लेकर चली गई, बट वहां पर उसके सारे एक्सपेक्टेशंस पर पानी फिर गया। जस्टिस एम नागा प्रसन्न ने आयशा के पिटिशन यानी अपने बच्चे को इंडियन सिटीजनशिप दिलाने के पिटिशन को डिसमिस कर दिया और अपने इस जजमेंट का एक्सप्लेनेशन देते हुए कहा कि इंडिया और पाकिस्तान की सिटीजनशिप लॉज में डिफरेंस है। पाकिस्तानी सिटीजनशिप एक्ट 1951 के अनुसार पाकिस्तान का कोई भी सिटीजन 21 के एज के पहले अपनी सिटीजनशिप को रिनाउंस यानी कि छोड़ नहीं सकता। यानी कि आयशा का बच्चा 21 साल की उम्र तक पाकिस्तानी ही रहेगा, चाहे जो चाहे कर लो। और इंडियन सिटीजनशिप एक्ट 1955 के अनुसार इंडिया में एक साथ दो कंट्रीज की सिटीजनशिप या सिंपली डुअल सिटीजनशिप लीगल ही नहीं है।
ओ।
मीनिंग क्योंकि आयशा का बच्चा 21 साल का होने तक कंपलसरीली पाकिस्तानी सिटीजन है, वो तब तक इंडिया की सिटीजनशिप के लिए अप्लाई तक नहीं कर सकता है।
हम्म।
And the same goes with Seema's case as well. Seema के चारों बच्चों की भी उम्र 7 साल से कम है और इसीलिए फिलहाल उनका सिटीजनशिप पाकिस्तानी ही रहेगा।
अच्छा।
और रही बात खुद सीमा की, तो उसको भी इंडियन सिटीजनशिप नहीं मिलेगा। अगर उसको सिटीजनशिप चाहिए तो उसके टोटल 4 रास्ते हैं। Number 1 by birth, number 2 descent यानी कि दादाजी इंडियन हो, नंबर 3 रजिस्ट्रेशन करवा के, नंबर 4 नेचुरलाइजेशन से यानी कि 10 से 15 सालों तक इंडिया में रह के। अब जहां पर बर्थ और डिसेंट का सवाल है वो तो क्लियरली पाकिस्तानी बॉर्न सीमा के लिए ऑप्शन ही नहीं है। और रही बात बाकी के 2 ऑप्शंस की, तो उनमें सबसे पहली मेजर रिक्वायरमेंट या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ही ये है कि वो पर्सन इलीगली माइग्रेटेड ना हो, यानी कि सीमा और उसके बच्चों को ऑफिशियल रास्तों से इंडियन सिटीजनशिप मिलने से रहा।
अच्छा ठीक है।
अब इस सब के बावजूद फ्रेंड्स, कुछ लोगों के मुताबिक ऑफिशियल ना सही मगर सीमा को अभी भी रेफ्यूजी स्टेटस के जरिए सिटीजनशिप मिलना पॉसिबल है, जैसे यूरोप में अफ्रीका या एशिया से आए माइग्रेंट्स को दिया जाता है। और जहां पर इस स्टेटस के अंदर गवर्नमेंट माइग्रेंट्स को शेल्टर प्रोवाइड करती है, but still in India there is a catch. India किसी भी माइग्रेंट को रेफ्यूजी नहीं डिक्लेयर करता, क्योंकि इंडिया ने यूएन रेफ्यूजी कन्वेंशन 1951 और प्रोटोकॉल 1967 को साइन ही नहीं किया है।
ओके
यानी कि अगर टेक्निकली देखा जाए तो ये जरिया भी सीमा के लिए ओपन नहीं है। अब इस सबसे एक बात तो बिल्कुल श्योर है कि सीमा के सस्पिशियस एक्टिविटीज की वजह से उसे इंडिया की सिटीजनशिप तो नहीं, पर इंडियन प्रिजन में जरूर जगह मिल सकती है, क्योंकि उसने बॉर्डर को
ओके, डाल दो।
हम्म।
इलीगली क्रॉस करके कई सारे लॉज तोड़े हैं।
<laughs> डाल दो।
हाँ।
उसने बिना किसी लीगल वीजा के इंडिया में एंटर किया, जो फॉरेनर्स एक्ट 1946 के सेक्शन 14 का क्लियर वायलेशन है। और उसके इस पूरे मुद्दे को एक क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी कंसिडर करते हुए आईपीसी सेक्शन 120B के भी उस पर चार्जेस लगे हैं। इनफैक्ट इस लॉ के अंडर तो पुलिस ने तो सचिन को भी को कॉन्स्पिरेटर माना है। और ये तो मैंने इन पर लगे कुछ ही चार्जेस की बात की है, इन पर और भी कई चार्जेस लगाए गए हैं। सो फ्रेंड्स, आपकी क्या राय है इस मुद्दे पर? आपको क्या लगता है Seema Haider
तो यार वीडियो तो काफ़ी इंटरेस्टिंग थी और इन्फॉर्मेशन थी, मतलब एक नई <laughs> इन्फॉर्मेशन थी।
हम्म।
मुझे पहले मुझे मुझे इतना नहीं लग रहा था कि यार इतनी नॉन सीरियस बातें होंगी इस वीडियो के अंदर। देखो यार, पहली बात ये कि हम लोग शुरू से एक दिन पहले दिन से यही बोलते आ रहे हैं, इंसान जहाँ पे अगर आप इंडिया से भी कोई है ना, वो उसने अगर सारी ज़िंदगी मतलब अपने 25 साल 26 साल अगर उसने हिंदी बोली है ना, तो वो पाकिस्तान के अंदर आएगा तो उसको ऐसा नहीं है कि एक साल के अंदर 5 महीने के अंदर उसकी पूरी की पूरी लैंग्वेज ही चेंज हो जाए, उसको अपने रिलीजन से रिलेटेड चीज़ें ही भूल जाए, ऐसा नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म।
मतलब ये एक पूरा टोटली एक ड्रामा है जो कि सिर्फ इंडियन मीडिया के अंदर चल रहा है।
हाँ,
पाकिस्तान को ऐसी चीज़ों से फ़र्क ही नहीं पड़ता। और पाकिस्तान,
क्योंकि पाकिस्तान में और भी बहुत कुछ है जो चल रहा है, बस Seema Haider ही नहीं है, लेकिन आप लोगों को लगता है कि शायद, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है।
हाँ, पाकिस्तान के हम्म पाकिस्तान के अंदर ऑलरेडी इतने मसाइल चल रहे हैं पॉलिटिकली, तो इन चीज़ों को इसको तो किसी ने सीरियस लिया ही नहीं है।
हाँ।
हम लोग तो अभी भी हम लोग बात सुन रहे थे तो मैं हंस रहा था।
हम्म। वाकई वैसे न्यूज़ चैनल पे तो मैंने कहीं भी खबर नहीं सुनी।
तो नहीं है ना, हम लोग ऐसी चीज़ों को सीरियस नहीं लेते, हमें पता है कि यार मजाक चल रहा है सारा।
हाँ।
तो ये एक मजाक है, आप लोग भी मजाक में लो, हम लोग भी मजाक में लेते हैं। टाइम मिले तो इसको जेल में डालो और थोड़े से लित्तर वित्तर मारो। लित्तर कहते हैं वो पंजाबी में हमारी तरफ, छित्तर नहीं लित्तर भी एक अलग चीज़ होती है, वो चमड़े का एक बना हुआ होता है, तो वो मारो इसको ताकि ये सच बताए कि है कहाँ से और ये क्या है, पता लगे नेपाल की है, नेपाल से आई है इंडिया में।
छितर हाँ। हम्म।
तो खैर वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग थी, मज़ा आया देख के। अगर आप लोगों को भी कोई ओपिनियन है इस चीज़ से रिलेटेड, आप लोगों को क्या लगता है फेक है या रियल है या क्या है, तो कमेंट सेक्शन के अंदर बताना।
हम्म।
हम लोग मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
अल्लाह हाफिज।